हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका आज मेरे किचन में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही लाजवाब पालक पनीर की रेसिपी। पालक पनीर एक ऐसी चीज़ है जो हम सब बहुत ही खाना पसंद करते हैं और बहुत ही सिंपल सी ये रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी बनकर आती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। पालक पनीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है ढाई सौ ग्राम पनीर। पनीर को मैंने ऐसे स्क्वायर टुकड़ों में कट कर लिया है। पनीर के टुकड़े थोड़े बड़े बड़े ही करें, बहुत छोटे ना करें। दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं। प्याज को मैंने मोटा मोटा कट कर लिया है। कुछ खड़े मसाले लिए हैं। इसमें मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है, एक इंच स्टार फूल, एक हरी इलायची, दो से तीन लौंग और दो से तीन काली मिर्च ली है। एक मीडियम साइज़ का टोमेटो लिया है। टोमेटो की हम लोग पेस्ट बना लेंगे। प्याज और टमाटो की पेस्ट हम लोग अलग अलग बनाने वाले हैं। आधी कटोरी हरा धनिया लिया है गार्निश करने के लिए और एक चम्मच लहसुन अदरक की पेस्ट ली है और आधा किलो पालक लिया है। पालक को मैंने अच्छे से धोकर इसके पत्ते तोड़ लिए हैं। पत्तों के साथ मैंने थोड़ी सी डंडी रखकर तोड़ा है क्योंकि डंडी में जो है वो विटामिन होता है और इसी के साथ हमारे रोज़ यूज़ होने वाले मसाले हम लोग सब्ज़ी में यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले गैस पर तवा गरम करने के लिए रख दे। तवा गरम हो जाने पर इस पर प्याज डाल देंगे और प्याज को लगभग दो से तीन मिनट तक भून लेना है पहले। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने दे। अब आप देख सकते हैं कि प्याज हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब इसे इस तरह से थोड़ा सा साइड में कर दे और जो खड़े मसाले लिए हैं उसे भी इसी में भूनने के लिए डाल दे। अब इस पर आधा चम्मच तेल डाल दे और तेल डालकर इसे दो से तीन मिनट तक भून ले। अब चार से पाँच मिनट बाद प्याज और खड़े मसाले भुन गए हैं तो मिक्सर में से इसकी पेस्ट बना ले। अब एक बर्तन में मैंने दो से ढाई गिलास पानी उबलने के लिए रख दिया है। जब पानी में उबाल आ जाए तो हमने तोड़कर रखी हुई पालक इसमें डाल देंगे। पालक डाल देने के बाद हमें इसे बस दो मिनट तक उबालना है। इसे हमें बहुत देर तक नहीं उबालना है। जब दो मिनट बाद पालक उबल जाए तो इसका पूरा पानी निकाल दे और इसे ठंडा होने दे। और उसके बाद बिना पानी डाले मिक्सर में से पालक की बारीक पेस्ट बना ले। अब गैस पर एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दे और कढ़ाई में तीन बड़े चम्मच तेल डाले। सब्ज़ी बनाने की प्रोसेस शुरू करने से पहले प्याज, टमाटर और पालक इन तीनों की अलग अलग पेस्ट बनाकर रखें और उसके बाद आप सब्ज़ी बनाने की प्रोसेस शुरू करें। मैंने इन तीनों की पेस्ट बनाकर रखी है और अब सब्ज़ी बना रही हूँ। तो कढ़ाई में मैंने तीन चम्मच तेल डाल दिया है। तेल को गर्म होने दे। तेल गर्म हो जाने पर मैंने इसमें पनीर को गोल्डन ब्राउन कर लिया है और अब बाकी का बचा हुआ पनीर भी इसी तरह से गोल्डन ब्राउन कर रही हूँ। आप भी इसी तरह पहले तेल में पनीर को गोल्डन ब्राउन फ्राई कर ले।
पनीर एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाए, उसके बाद उसे पलटकर दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन फ्राई कर ले और एक प्लेट में निकाल ले। पनीर फ्राई करके प्लेट में निकाल लेने के बाद अब हम तेल में डालेंगे एक चम्मच राई, एक चम्मच जीरा और राई जीरा तड़क जाने पर एक चम्मच लहसुन अदरक की पेस्ट डाल दें और इन्हें अच्छे से भून ले। अब इसमें प्याज और खड़े मसाले की बनाई हुई पेस्ट डाल दे और इसे भी दो मिनट तक अच्छे से भून ले। प्याज को दो मिनट तक भून लेने के बाद इसमें टमाटर की बनाई हुई पेस्ट डाल दे।
टमाटर की पेस्ट को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना होता है, हम बस इसे एक मिनट तक ही भूनेंगे। और अब इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर दे और मिक्स करके इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, आधी कटोरी के करीबन। अब इसमें पालक की बनाकर रखी हुई पेस्ट डाल दे और इसे अच्छे से मिक्स कर ले। अब इस पर एक थाली ढक दे और गैस की फ्लेम को लो कर दे और इसे पकने के लिए छोड़ दे पाँच मिनट तक। अब चार से पाँच मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। तेल कितनी अच्छी तरह से अलग हो गया है सब्ज़ी से। इसका मतलब है कि सब्ज़ी अच्छे से पक गई है। अब इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और इसी के साथ फ्राई करके रखा हुआ पनीर भी डाल देंगे। अब इसे चम्मच से मिक्स कर ले। पकने के बाद जो है ग्रेवी थिक हो जाती है तो अब हम इसमें पानी डालेंगे। आपको ध्यान रखना है कि इसमें गर्म पानी ही डालना है, ठंडा पानी ना डालें। मैंने इसमें एक कप पानी डाला है। अगर आपको ग्रेवी और थोड़ी पतली चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी और डालें। इस पर एक थाली ढक दे और इसे एक मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दे। अब आप देख सकते हैं कि सब्ज़ी का कलर और टेक्सचर कितना अमेजिंग आया है। अब हम लास्ट में इसमें कस्तूरी मेथी डालेंगे एक चम्मच। कस्तूरी मेथी डालने से सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। हमारी पालक पनीर की सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है तो इस पर हरा धनिया डालकर इसे नान या फिर रोटी के साथ सर्व करें। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक शेयर ज़रूर करें। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।